हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से नए वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं दोस्तों कर्मवीर भरत खंडकाव्य के आधार पर भरत का चरित्र चित्रण कीजिए। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं, काफी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। तो दोस्तों यार कर्मवीर भरत की जो पहली विशेषता है और उनका जो पहला चरित्र चित्रण है कि दोस्तों उनका भावुक हृदय। दोस्तों भरत रामायण के सबसे भावुक पात्र हैं और इस खंड काव्य में भी दोस्तों उनका चित्रण इसी प्रकार हुआ है। वह किसी भी अनिष्ट की आशंका होने पर व्याकुल हो उठते हैं और पिता के स्वर्गवास का समाचार सुनकर ही वह शोक के सागर में डूब जाते हैं और दशरथ के शव को देखकर मूर्छित होकर गिर पड़ते हैं और पिता का देहांत, राम का वनगमन और उर्मिला की विरह कथा सुनकर वह स्वयं को ही इन सब के लिए दोषी मानते हैं और भावना के आवेग में बहकर वह राम से मिलने वन में ही पहुँच जाते हैं। दोस्तों उनकी दूसरी विशेषता थी आदर्श महापुरुष। दोस्तों इस खंड काव्य के नायक भरत का चरित्र सभी के लिए आदर्श है और वह शील, तप, त्याग और साहस की साक्षात मूर्ति है। उनके विचार बहुत उच्च एवं महान है। वह अपने वंश की परंपरा को आगे ही बढ़ाते हैं, इसलिए वह राज्य मिलने पर भी उसे बड़े भाई के चरणों में समर्पित कर देते हैं। वह बार बार कहते हैं कि पिता की मृत्यु और बड़े भाई राम के वनवास जाने का कारण वही है और उन्हें यह स्वीकार नहीं था कि कोई उनके चरित्र पर संदेह करे और कुल की कीर्ति को कलंक लगे। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं तीसरी परिभाषा। दोस्तों तीसरी है दोस्तों परम त्यागी। तो दोस्तों भरत को अपने पिता से अयोध्या का राज मिला था। यदि वह चाहते तो राजा बनकर सुखपूर्वक अवध में रह सकते थे, परंतु उन्होंने सबके कहने पर भी राजा बनना स्वीकार नहीं किया और राज्य के प्रति उनके मन में तनिक भी लोभ नहीं था। अंत में वह राम को उनका अधिकार लौटाकर यह सिद्ध भी कर देते हैं कि राज्य के प्रति उनकी अनासक्ति से भी परिचित है। दोस्तों सुमित्रा भी कहती हैं कि नहीं राज्य वैभव में है अनुरक्ति तुम्हारी, तुम विदेह हो अटल राम की भक्ति तुम्हारी। दोस्तों चौथा है कि राम के अनन्य भक्त। दोस्तों भरत राम के दोस्तों भरत राम को अपना बड़ा भाई मतलब बड़ा भाई ही नहीं मानते थे, बल्कि स्वयं को उनका दास मानते हैं और वह कहते हैं लघु भ्राता यानी दोस्तों बड़े भ्राता, मतलब लघु भ्राता ही नहीं नाथ, मैं तुम्हारा मतलब मैं दास तुम्हारा। दोस्तों एक सच्चे मित्र, दोस्तों एक सच्चे भक्त की भांति उनका मन राम के चरणों में ही बसता है। उनकी भक्ति भावना और प्रेम के सामने राम भी बहुत भावुक हो जाते हैं और भरत जब राम से मिलने चित्रकूट जाते हैं तो वह पैदल ही जाना चाहते हैं, परंतु माता कौशल्या के कहने पर वह विवश होकर रथ पर सवार हो जाते हैं। परंतु राम को देखने के बाद तो वह स्वयं को रोक नहीं पाते हैं और उनके चरण पकड़ लेते हैं और भरत की इस भक्ति भावना से राम भी गदगद हो जाते हैं। दोस्तों राम चाहते थे भ्राता को अंक लगाना, पद पकड़े थे भरत कठिन उन था उठे उन्हें उन्हें उठाना, स्नेह सहित कर खींच भरत को गले लगाया, दशा देख करुणा निधि का अंतर लहराया। अब देख लेते हैं इनकी जो पांचवी विशेषता है दोस्तों वो है सच्चे कर्मवीर। तो दोस्तों भरत सच्चे कर्मवीर हैं दोस्तों, भरत सच्चे कर्मवीर हैं और वह अपने माथे पर लगे कलंक को धोने के लिए राम के स्थान पर स्वयं को वन में रहने के लिए भी तैयार हैं और वह कहते हैं कि वास करूंगा वन में भाई का प्रतिनिधि बन, आप अयोध्या जाएं पड़ा सूना सिंहासन। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे। तो यार आगे है कि जब राम उन्हें समझाते हैं तो भी वह राज्य लेने के लिए तत्पर नहीं होते हैं और वह उनके प्रतिनिधि बनकर चौदह वर्षों तक अयोध्या का कार्यभार संभालने का भार उठाते हैं और वह अयोध्या लौटने पर राम की ही भांति नगर के बाहर नंदीग्राम में पर्णकुटी बनाकर रहते हैं और वहीं से सारा राजकाज देखते हैं। और भरत चौदह वर्षों तक राजा बनकर ही नहीं अपितु योगी बनकर रहते हैं। उन्होंने राम के आदर्शों का पालन कर सच्चे कर्मवीर होने का प्रमाण प्रस्तुत किया। अब दोस्तों हम लोग देख लेते हैं खंडकाव्य के नामकरण का औचित्य। दोस्तों भरत के नाम पर इस खंडकाव्य का कर्मवीर भरत नामकरण सर्वथा उचित है। उनके जीवन में कर्म ही सर्वोपरि था और वह चाहते तो सरलता से मिले राजपाट को ग्रहण कर राजा बन सकते थे, परंतु उन्होंने राज्य ठुकरा दिया। यद्यपि उन्होंने राजा के समान ही चौदह वर्षों तक अयोध्या का कार्यभार संभाला, परंतु उन्होंने राजा का पद नहीं लिया और एक सच्चे योगी और कर्मवीर की भांति उन्होंने केवल कर्तव्य को महान समझा। अतः खंडकाव्य का शीर्षक कर्मवीर भरत पूर्णतः उचित है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा प्रश्न। तो बाकी दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जो बताना, और वीडियो अगर पसंद आए लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर लेना।